ਤੇਰੇ ਬਾਜਰੇ ਦੀ ਰਾਖੀ ਕਾਂਗਾ ਲਈ ਕਾਲਿਆ ਕਾਵਾਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਿੱਧਰ ਕਿੱਧਰ ਜਾਵਾਂ।
जी हाँ व्यूअर्स, वेलकम बैक। तेरे बाजरे दी राखी। अब राखी के कैरेक्टर पे हमने बात करनी है, लेकिन पहले जो उनकी लड़ाइयाँ होती थी उस पर भी हमने बात करनी है, लेकिन उन लड़ाइयों से भी पहले इतने बड़े बजट की फिल्म, सर आप कहें नहीं था इसका बड़ा बजट तो मैं नहीं मानूंगी, क्योंकि कास्ट इतनी बड़ी है। सो, बात यह कि इतनी बड़ी कास्ट, चीज़ों को मैनेज करना, फिर ये जो कोविड में भी सारा कुछ हुआ, by the way viewers, Covid में जो फिल्में रुकी उनके रुकने से भी एक बहुत मेजर फाइनेंशियल लॉस हुआ, क्योंकि फंस गई ना चीज़ें जहाँ पे थी।
जी हाँ।
हाँ, पिछले दो साल।
तो सर ये इतना बड़ा आपने टास्क तो ले लिया, इतनी ह्यूज कास्ट का, कुछ बताएंगे?
सर जो मेरे डायरेक्टर साहब की डिमांड थी वो मैंने पूरी की है। इन्होंने कहा मुझे ये चाहिए, मैं कहा ठीक है जी। हमने पक्की हवेली बनाई पूरी फिल्म के लिए, कभी हम मैक्सिमम वहाँ पे हमने सारा काम किया शेरगढ़ में, और इन दोनों ने बड़ा कोऑपरेट,
हवेली बाकायदा बनाई, ये तो टाइटैनिक बन गया, पूरी कंस्ट्रक्ट की थी टाइटैनिक उन्होंने।
हम्म
पूरा सेट है जी, वो पूरी फिल्म की जान है।
अब वो सेट अवेलेबल है, हम लोग उसमें शूट कर सकते हैं कुछ और?
हाँ
हाँ
<laughs> हम, हम फिल्म
पक्का हवेली है, पक्की हवेली,
बिल्कुल कर सकते हैं। अभी वो वो मेरे फार्म हाउस पे है, उसको थोड़ा बिल्ड किया था, वो मौजूद था, स्ट्रक्चर मौजूद था उसका, सिंगल स्टोरी, उसको फिर डबल स्टोरी करके फिल्म के मुताबिक उसमें ऑल्ट्रेशन करके, और उसमें आलमोस्ट हमारी फिल्म का फिफ्टी परसेंट सेवेंटी परसेंट का।
ओह अच्छा, हम्म।
एटी परसेंट काम हुआ मेरा।
जी हाँ
असल में आजकल जो फिल्में बन रही है ना, जिन घरों में बनती है, जितने जितने से मकान होते हैं, वो स्क्रीन के ऊपर लगता है कि इतना बड़ा स्क्रीन पे आपने drama लगा दिया। I am very sorry, बहुत माजरत के साथ।
जी हाँ जी
देखिए आप लोगों को पता है व्यूअर्स कि कोई भी फिल्म रिलीज हो रही हो, चाहे वो बड़े स्केल की हो छोटी की हो, हम ज़रूर उसको प्रमोट करते हैं।
जी हाँ जी हाँ
और नूर साहब ये बात आपने मुझे कही थी बहुत अरसा पहले, जब मैं नेशनल टेलीविज़न पे होस्टिंग करती थी, तो आपने मुझे कहा था कि जुगन फिल्में ज़रूर प्रमोट करनी है, चाहे कोई भी बना रहा हो उनको प्रमोट ज़रूर करना है, क्योंकि हमारे यहाँ ना दोस्तों दोस्तों को प्रमोट किया जाता है आपस में, तो हम बहुत ज़्यादा movies को प्रमोट करते हैं, लेकिन and A plus as a channel बहुत प्रमोट करता है।
हाँ।
लेकिन एक बात मैं ज़रूर कहूँगी कि जो फिल्म बना रहे हैं वो कम अज़ कम स्केल तो फिल्म वाला रखें ना।
हाँ
सही
सर आपको पता होगा मैं क्या कह रही हूँ, आप, आपने कोई ना कोई ऐसी तो फिल्में आपकी नज़र से गुजरी होंगी जो लगता है कि जैसे drama शूट हुआ हुआ है, और you know artist को भी फिर मज़ा नहीं आता काम करने का।
जी जी।
फिल्म का एक ग्लैमर है।
एक film film larger than life है एक्चुअली, जो आप नहीं सोच सकते वो फिल्म है। आप अगले सीन में क्या होगा आप नहीं सोच सकते, that is film. और जो आप सोच सकते हैं that is drama. वो टीवी drama है, बहू की, सास की, सब इनकी कहानियाँ हैं, वो सब आप सोच सकते हैं।
क्या प्यारी बात की आपने सर।
हमारी फिल्म जो है, मैं समझता हूँ कि इसमें ऐसे सीक्वेंसेस हैं जो आम आदमी नहीं सोच सकेगा कि यूं भी होगा।
Because you can take creative liberty in film ना, उस लेवल की क्रिएटिव लिबर्टी जो आप और कहीं नहीं ले सकते। लेकिन अभी हम फिल्म की बात में व्यूअर्स अभी तक स्टोरी लाइन पे नहीं आए क्योंकि बातें हैं ही इतनी करने वाली। लेकिन लड़ाई किस बात पे होती थी भाई तुम दोनों की? एक तो दो बच्चे भी बिठा दिए ना हमने सेट पे, पहले इनके इनके मसले तो हल करें। अभी अभी मैं डॉक्टर जुगन बन गई हूँ, बताओ क्या मसला है?
आप, आप
इनके बाल नहीं बनते थे कभी भी।
यार
अब्दुल्ला कहाँ हो आज?
तो तुम्हारे तो लगता है कि जैसे तुम पैदा ही बने हुए बालों के साथ हुई थी।
नहीं नहीं, मैं <laughs> मैं टाइम से आ जाती थी, लेकिन ये बीच
हम हाँ, हम सारे आपकी तरह खुशकिस्मत नहीं है।
हैं मेरी बात सुने, अगर दस बजे कॉल टाइम है ना,
में भी गायब होता था कि कहाँ हो जी बाल बना रहे।
अब्दुल्ला सबसे लेट कौन आया सेट पे आज?
jannat Mirza. अच्छा आज, हाँ वो आज तो साथ था।
हाँ आज।
अच्छा आज,
अच्छा मैं इसके बारे में वैसे ही कुछ नहीं सुनती क्योंकि मैं मैं बहुत मैं I am personally a big fan of hers.
अच्छा चलो ठीक है, फिर तो वो बायस्ड हो गया। But to be very honest, अगर दस बजे कॉल टाइम है और दस बजे मैडम तैयार होना शुरू होती हैं तो कोई चार बजे तक हम बैठते थे वहाँ पे, खा पी के सो के लाहौर घूम के वापस
जन्नत छह घंटे क्या
नहीं
शेरगढ़ जाते थे।
कराना होता था?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है अब्दुल्ला, क्या मसला है?
ये जो ये जो नेचुरल बॉर्न बाल है ना,
दांतों की क्लीनिंग भी हो रही है, बाल भी डाई
नहीं
ये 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 हाँ,
हो रहे, क्या करती थी आप? नहीं उधर मत देखो, मैं अभी उनसे फाइनल वर्डिक्ट उन्हीं से मैं लूंगी। आप अपने पहले दोनों कहानी सुना दें।
नहीं, मैं तो कोशिश करती थी कि टाइम पे प्रॉपर सात बजे उठती थी, तैयार हो जाना, बस वो फिर कुछ ऐसा होता था कि लेट हो जाती थी अक्सर, हमेशा नहीं अक्सर। लेकिन ये तो
ये कोशिश करती थी पर अक्सर कोशिश में नाकामयाब होती थी।
आपके बालों का क्या प्रॉब्लम है भाई?
क्या कहा?
आ, आ, अच्छा सारे मेरे खिलाफ हो जाएंगे तो मैं क्या बोलूँ?
नाकाम होती थी।
अच्छा नाकाम हो, अच्छा अच्छा, नाकाम नाकाम हो जाती थी कोशिश में।
नाकामयाब जो है ना, हमारे यहाँ कोई लफ्ज़ नहीं।
इन दोनों बच्चों को कैसे आपने सांभा सर? मुझे लग रहा है, मुझे लग रहा है आप बेबी सिटिंग भी कर रहे थे साथ साथ।
टैलेंटेड ना ना, दोनों टैलेंटेड थे बहुत माशाल्लाह। देखें, फीमेल आर्टिस्ट को आपको मार्जिन देना पड़ता है। उसने सुबह उठ के मेकअप भी करना होता है, बाल भी बनाने होते हैं। मेल जो होता है
कोई सुन रहा है? कोई सुन रहा है?
<laughs> नहीं, ये ये ये
खुदा का वास्ते मुझे मुंह धुला के बिठा देते हो शो पे। हाँ।
ये देना पड़ता है। मेल का ये होता है, उसने मुंह धोया, बाल बनाए, वो कपड़े पहन के आ गया। लेकिन लड़की के लिए तो वो इसके पास मार्जिन था। जन जन्नत
आपने ये बात की, अब्दुल्ला ने ऐसे करके ना अपने बालों को ऐसे किया कि हमारे भी बाल हैं।
नहीं, ये माशाल्लाह ये आके बैठ जाता,
बेटे जितने दिन है उतने दिन एंजॉय कर लो, उसके
उतने दिन
ये आके
बाद सर आपको पता है कुछ दिन की खुशी।
हमारे हीरोज़ तो ऐसे वाकई रहे हैं, जैसे नूर साहब ने कहा, हमने इंडिया के हीरो देखे हैं, वो मेकअप में होते हैं, लिपस्टिक भी लगाते हैं।
सर बहुत ही अजीब बेहंगम सी हरकत होती है कि मैं, आपने कभी लगाई लिपस्टिक?
हम्म
मैं चैपस्टिक लगाता था, मुझसे वो भी छीन ली थी इन्होंने ऐसे ना।
<laughs> बाज़ जगह इसके माशाल्लाह वो जो कलर था लिप्स का, इतना वो पिंक
आ,
गुलाबी? हाँ
पिंक आता था, तो मैं कहा ये तुमने लिपस्टिक लगाई हुई है? कहता नहीं जी मैंने लगाई हुई, मैंने तो ये चैपस्टिक लगाई है। मैंने कहा दो,
सर आप रेगमार लेके एक दफा मारते थे सब सेट हो जाना था, लालो लाल हो जाते हो।
किया हुआ है एक गाने के शूट से पहले, वो भी किया हुआ है गाने के शूट से पहले टिश्यू लेके बाकायदा मल के अब जाके शूट
मैं चेक किया मैंने।
बेटा रेगमार सैंड पेपर होता है मिस्टर अंग्रेज, निकल आएगा बर्बाद, उसके बाद ये आखिरी फिल्म होनी थी तुम्हारी।
<laughs> बेटा खून निकला था उससे। <laughs>
अच्छा तो इन बातों पे आप लोगों का फटा, टाइमिंग पे फटा होता था?
नहीं, वैसे भी छोटी मोटी बातों पे होता रहता था, बट इतना नहीं।
लूडो में रोंदी इन्होंने कही है।
वो बेचारी पंद्रह मिनट से बताना चाह रही है कि तुम क्या करते थे, पहले उसको बताने दो, फिर मैं सुनती हूँ।
चलो तुम बता
हाँ,
हाँ, मतलब हम लोग अक्सर रात को लूडो खेलते थे, तब हमारी लड़ाई होती थी, या इस तरह की छोटी मोटी होती थी, इतनी खास नहीं। वो वहाँ सेट पे जाती हम लोग नॉर्मल हो जाते थे कि बस यहाँ तक ही था।
कभी इस बात पे लड़ाई नहीं हुई कि ज्यादा प्यारा कौन है?
नहीं वो चलो छोड़ो,
नहीं बोल लें, आप बोल लें।
वो तो आपको पता ही है कि आप है, आपने यही कहना होगा ना, यही कहना होगा तुमने, टिपिकल लड़कों वाला जवाब।
वो छोड़े, वो छोड़ दे।
ओके, तो जब ये, ये, ये चीजें किस तरह हैंडल करते हैं सर, जब इतनी बड़ी कास्ट होती है, जब इत, माशाल्लाह इतनी बड़ी कास्ट हो, तो फिर ये सारे मामलात कैसे हैंडल होते हैं?
ये आपकी एक्सपर्टी होती है कि आप
लोग इसीलिए तो छोटी कास्ट रखते हैं,
नहीं नहीं देखें, आपकी जो कहानी में जो किरदार है वो तो रखने, वरना कहानी ख़राब हो जाएगी। लेकिन ये एक्सपर्टी होती है कि आप उसको कैसे मैनेज करते हैं, पहले किसको बुलाना है, बाद में किसको बुलाना है, दोनों वक्त भी ज़ाया ना हो और काम भी हो जाए। तो अब ये बैठे हुए हैं कुरैशी साहब, अंदाज़ा लगाइए हम वहाँ फार्म हाउस पे रहते थे, हम रेडी हो रहे हैं, ये हो रहे हैं, वो हो रहे हैं, हम कैमरा रख रहे हैं, शॉट रेडी हो गया, तो उधर से कुरैशी साहब की गाड़ी लाहौर से एंटर हो रही है। ये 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 जो बात है ये बहुत बड़ी बात है, ये पुराने आर्टिस्टों की पंक्चुअलिटी जो है, ये ये इस तरह हुआ है।
प्रोफेशनलिज्म।
तो ये आप पे भी डिपेंड करता है, मेकर पे भी डिपेंड करता है कि वो अपनी कास्ट को कैसे कंफर्ट लेवल कैसे देता है, कैसे उसको समझाता है। मैं तो रिक्वेस्ट भी कर लेता था, यार प्लीज़ कल ज़रा जल्दी आ जाइएगा, तो फिर नहीं आते
लेकिन मजाल है कि आती
नहीं।
थे। <laughs> आते थे।
दे। अच्छा नहीं नहीं, बट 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 ये वाली बात कुरैशी साहब, थोड़ा सा अब फिल्म से हट के ये ज़रूर मैं आपसे जानना चाहूँगी, आप तो लिटरली एक लिविंग लेजेंड हैं और बड़े अरसे से आपको लिविंग लेजेंड का टाइटल मिला हुआ है। आपको ज़रूरत नहीं है कि आपको अगर दस बजे का कॉल टाइम दिया तो आप दस बजे आएँ, आप रात के दो बजे भी आएंगे तो हाजिर जनाब वाला सारा सेट पे। सीधी बात है सर, देखिए जो इतने बड़े स्टार्स को तो ये लग्जरी मिलती है, लेकिन आपने कभी ये लग्जरी अवेल नहीं की।
ये आपने सही कहा कि जो आर्टिस्ट लेट आता है वो समझता है कि मैं बड़ा हूँ, ऐसा नहीं है।
जी
एक्चुअली मैं बुनियादी तौर पर रेडियो पाकिस्तान से मेरा ताल्लुक़ रहा है और ब्रॉडकास्टिंग में आप जानती हैं कि टाइमिंग की बड़ी सेकंड टू सेकंड होता है, वो आदत पड़ी हुई थी।
ऑफ कोर्स,
जब मेरी पहली फ़िल्म के लिए मैं आया था लाखों में एक, तो मुझे ले मुझे लाया गया था, मैं तो करना <laughs> नहीं चाहता था, वो अलहदा स्टोरी है। तो मुझे टाइम दिया गया कि जी दस बजे से छः बजे तक शिफ्ट। मैं जनाब साढ़े नौ बजे एवरन्यू स्टूडियो में पहुंच गया, कोई नहीं था, वो झाड़ू दे रहे थे फ्लोर में, न डायरेक्टर था, न कैमरामैन था, न स्टाफ था। अरे मैंने कहा मैं कहाँ आ गया, बैठ गया, इंतज़ार किया, आहिस्ता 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 सब फिर आते गए। तो लेकिन मैंने सोचा कि ठीक है, मैं भी अगर दस बजे की शिफ्ट है तो बारह एक बजे आऊँ। तो हमारे एक हीरो गुज़रे हैं, मैं नाम नहीं लूँगा, अच्छा हीरो है, टैलेंटेड हीरो है, बड़ा अच्छा काम किया, बड़ी फिल्में की उसने, इंडस्ट्री को तबाह उसने किया। टाइमिंग दस बजे की होती थी, वो चार बजे आता था।
चार बजे आते
प्रोड्यूसर बिल्कुल गर्क हो गया था क्योंकि शिफ्ट जो पड़ती है तो। लेकिन हम थे, हमारे साथ नदीम साहब हैं, गुलाम मोहिउद्दीन हैं, जावेद शेख हैं और हमारे ऐसे जो हीरो थे वो बिल्कुल सही थे। राही साहब, सुल्तान राही ने फिल्में बहुत होती थी ना, पाँच पाँच चार चार फिल्मों की शूटिंगें डे नाइट हम करते थे और सब प्रोड्यूसर्स को एडजस्ट करना होता था।
बेशक। हम्म।
तो फिर सुबह सात बजे से दस बजे तक की भी शिफ्ट रख ली थी, उसको कहते थे हम टेडी शिफ्ट।
टेडी शिफ्ट, हाँ जी मैंने सुना टेडी शिफ्ट का।
तो टेडी शिफ्ट, अलबत्ता उसमें राही साहब पहले पहुंच जाते थे, वो तो सोते ही नहीं था ना, मैं ज़रा लेट, लेकिन काम पूरा हम कर जाते थे।
हम्म। सर वो जो कहते हैं ना रोजी रोटी को हलाल करना, हम लोग एक्चुअली जब ग्लैमर और स्टार बन जाते हैं ना तो वो इन चीज़ों से बाहर निकल आते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन क्या ये जो हम अब फिल्म इंशाल्लाह अब रिलीज़ होने को है, क्या ये फिल्म हमारी इंडस्ट्री का रियल रिवाइवल करेगी? देखिए फिल्में बहुत सी निकल रही हैं सर, लेकिन इतने इतने स्केल की, क्या ये फिल्म हमारी film industry का रिवाइवल करेगी? ये हम डिस्कस करेंगे ब्रेक के बाद। Welcome back from the break viewers. तेरे बाजरे दी राखी, क्या ये फिल्म हमारी film industry का रियल रिवाइवल लाएगी? व्यूअर्स मैं बिल्कुल भी उन लोगों को ऑफेंड नहीं करना चाहती जो film industry में काफ़ी अरसे से अब काम कर रहे हैं, पिछले छः आठ साल से दो तीन फिल्में भी निकली और बड़ी अच्छी अच्छी उन्होंने फिल्में निकाली, लेकिन जो एक स्केल होता है ना फिल्म का, वो जो एक एक जब आप बैठते हो तो आपको लगता है कि जैसे you know वो, वो जो एक फीलिंग होती है सिनेमा में बैठने की, वो कुछ अभी तक मिसिंग है। सर आपसे ये सवाल, ये मैंने सबसे सवाल पूछना है।
जी। ये साबित करेगी फिल्म रिवाइवल जो होगी ना film industry की, ये इंशाल्लाह फिल्म साबित कर देगी कि वाकई रिवाइवल होगी।
बिल्कुल।
और हमारी कोशिश भी यही है कि हम कोशिश कर रहे हैं हाई लेवल पे भी रिवाइवल ऑफ film industry के लिए।